हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है एक नए video में। आज हम बताएंगे कि voter id card के लिए घर बैठे स्वयं ही ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। voter id card क्या है और यह क्यों जरूरी है, इसके बारे में आपको कुछ बताते चलें। भारत दुनिया में सबसे बड़े लोकतांत्रिक देशों में से एक है, जिसमें अरबों लोग रहते हैं। देश की विविधता को देखते हुए हर राज्य, जिला और शहर में कई असंख्य राजनीतिक दलों का गठन किया गया है। चुनाव भारत में एक विस्तृत मामला है और लोकतंत्र का एक बहुत ही अभिन्न अंग है। भारत में चुनाव हर पाँच साल में आयोजित किए जाते हैं। राष्ट्र के जिम्मेदार नागरिक होने के नाते हमें अपना वोट देने का अधिकार होता है और यह हमारा कर्तव्य है। चूंकि यहाँ आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा शामिल है, इसलिए चुनाव कभी आसान नहीं होता है। चुनाव में धोखाधड़ी को कई मामले सामने आते हैं, इसलिए कुछ हद तक चीजों को सुचारू बनाने के लिए भारतीय चुनाव चुनाव आयोग ने मतदाता पहचान पत्रों की प्रणाली शुरू की है। voter id card बनाने का मुख्य उद्देश्य उन लोगों को रजिस्टर करना है जो वोटिंग के लिए योग्य हैं। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेंगे। ब्राउजर ओपन करने के बाद ब्राउजर के सर्च बार में N V S P dot in website search करेंगे। वेबसाइट सर्च करने के बाद आपको N V S P service portal open हो जाएगा। पोर्टल का होम पेज कुछ इस प्रकार होगा। इसमें कई सर्विसेज के टैब आपको देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला टैब ईपिक डाउनलोड, यहाँ से आप अपना voter id card download कर सकते हैं। सर्च इन इलेक्टोरल रोल, यहाँ से अपना voter id card को सर्च कर सकते हैं। वोटर पोर्टल, यहाँ से फॉर्म, जो फॉर्म आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आप पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं वोटर लिस्ट की। यहाँ से know your assembly, parliamentary, constituency details, B L O, electoral officer details, political party representatives. इसके बाद आप यहाँ से ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ से आप अपने एप्लीकेशन स्टेटस को जान सकते हैं। जैसे कि अगर आपने voter id card के लिए अप्लाई किया है तो उसका स्टेटस यहाँ आप देख सकते हैं। सबसे पहले आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अगर आपके पास यूजर नेम और पासवर्ड है तो आप यहाँ फिल करके, कैप्चा फिल करके लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अगर आपके पास लॉगिन आईडी या पासवर्ड नहीं है तो आप नीचे don't have account register as a new user पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे और कैप्चा फिल करेंगे। सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप इसके थ्रू रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। हमारे पास पहले से लॉगिन आईडी और पासवर्ड अवेलेबल है, तो यहाँ पे हम अपना यूजर नेम फिल करेंगे। इसके बाद पासवर्ड फिल करेंगे। पासवर्ड फिल करने के बाद दिखाए गए कैप्चे को फिल करेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने पोर्टल का होम पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आप देखेंगे left side welcome, what would you like to do, register as a new electoral voter. यहाँ से आप voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हैं और नीचे आपको कई ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। हमें voter id card के लिए अप्लाई करना है, इसलिए हम सबसे फर्स्ट ऑप्शन क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप फॉर्म टाइप देखेंगे, form six, form six A, Form six B, form seven, form eight, इनका यहाँ पे फॉर्म का विवरण दिया है। फॉर्म सिक्स में क्या होता है, नए मतदाता के रूप में आवेदन करें। फॉर्म सिक्स से क्या होता है, प्रवासी मतदाता के रूप में आवेदन करें। फॉर्म सिक्स बी क्या होता है, मौजूदा निर्वाचकों द्वारा आधार संख्या की जानकारी के लिए जो voter I D card जिनके बन चुके हैं उनमें आधार नंबर लिंक करने के लिए आप फॉर्म सिक्स बी फिल करेंगे। फॉर्म सेवन क्या है, मतदाता सूची में आपत्ति और नाम हटाने के लिए। फॉर्म एट क्या है, सुधार, स्थानांतरण, डुप्लीकेट, ई पी I C और पी डब्ल्यू डी के अंकन के लिए आवेदन यहाँ से करेंगे। आप राइट साइड में देखेंगे फॉर्म का पी डी एफ दिया हुआ है, इसके बारे में आप चेक कर सकते हैं। तो हमें फॉर्म सिक्स पर क्लिक करना है। फॉर्म सिक्स क्लिक करने के बाद आप देखेंगे एक नया पेज ओपन हो जाएगा, Election Commission of India form six application form for new voters. यहाँ पे आप रूल्स देखेंगे, सी रूल्स। इसके बाद यहाँ से आप लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेंगे, अगर आपकी जो भी रीजनल लैंग्वेज है। उसके बाद यहाँ आप सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। स्टेट के बाद डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। डिस्ट्रिक्ट चूज करने के बाद अपनी असेंबली विधानसभा चूज करेंगे। चूज करने के बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे पर्सनल डिटेल्स फिल करेंगे। इसमें first name followed by middle name, first name fill करेंगे, इंटर करेंगे। रीजनल लैंग्वेज में ऑटोमेटिकली आपको शो हो जाएगा। अगर आपका कोई सरनेम है जैसे राजपूत, यादव, जो भी ई टी सी, आप यहाँ पे फिल कर देंगे। अदरवाइज नहीं है तो इसको आप ब्लैंक छोड़ देंगे क्योंकि ये ऑप्शनल है। इसके बाद आप नीचे की तरफ name of relative of applicant, इसके बाद यहाँ पे फादर या हस्बैंड के नाम फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सरनेम फिल करेंगे। सरनेम फिल करने के बाद टाइप ऑफ रिलेशन फिल करेंगे। रिलेशन क्या है, फादर है, मदर है, हस्बैंड है, wife, legal guardian in case of orphan, guru in case of third danger. तो जो भी आपका यहाँ पे रिलेशन है उसको आप चूज कर लेंगे। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद ईमेल आईडी अगर आपके पास अवेलेबल है तो फिल करेंगे, नेसेसरी नहीं है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद आप सामने की तरफ देखेंगे राइट साइड में tick if mobile number of relative, tick if email I D of relative, अगर ये है तो आप इसको टिक कर देंगे। टिक करने के बाद आप इसको वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के लिए सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो आपने मोबाइल नंबर फिल किया है उस पर एक ओ टी पी आएगा जिसको आप फिल करके यहाँ पे वेरीफाई करेंगे। ओ टी पी में थोड़ा सा टाइम लगेगा। ओ टी पी फिल करने के बाद वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। ओ टी पी वेरीफाइड सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ आप अपना आधार नंबर फिल करेंगे। आधार नंबर फिल करने के बाद जेंडर ऑफ अप्लीकेंट, आवेदनकर्ता का जेंडर आप चूज करेंगे। फिर इसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, date of birth details supported form formats J P G, J P G maximum पाँच एम बी। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ के लिए आप यहाँ पे कोई सपोर्टिव डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, जैसे कि birth certificate, Indian passport, PAN card, driving licence, Aadhaar card, certificate of class tenth या ट्वेल्थ या अदर्स में कोई डॉक्यूमेंट है जो आपकी एज को प्रूफ करता हो। इनमें से जो आपके पास अवेलेबल डॉक्यूमेंट है उनको आप चूज कर लेंगे। और यहाँ पे फॉर्मेट है जो डॉक्यूमेंट का उसको जे पी जी में होना चाहिए, मैक्सिमम पांच एम बी। चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देंगे। एक बात यहाँ आपको और ध्यान रखनी होगी, अपलोड Self attested copy of document supporting age proof. जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं वो आपका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, मींस आपका साइन किया हुआ डॉक्यूमेंट होना चाहिए। मैंने यहाँ पे पैन कार्ड को चूज कर लिया है। इसके बाद पैन कार्ड को अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, इसमें आप देखेंगे present ordinary resident full address, जो आपका एड्रेस है उसको आप यहाँ पे फिल कर देंगे। सबसे पहले आप देखेंगे हाउस बिल्डिंग अपार्टमेंट नंबर यहाँ पे फिल कर देंगे। इसके बाद आगे की तरफ जाएंगे, ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। फिर इसके बाद स्ट्रीट एरिया लोकलिटी मोहल्ला रोड, जैसे कि अगर आपका गांव है तो गांव का नाम फिल करेंगे, सिटी है तो कॉलोनी का नाम फिल करेंगे। इसके बाद इंटर करेंगे, आगे की तरफ फिल हो जाएगा। इसको आप गूगल इनपुट टूल से करेक्ट कर देंगे। जो भी आपका गांव का नाम हिंदी में जैसे आपका लिखा जाता हो उसको आप आगे करेक्ट भी कर सकते हैं। इसके बाद सेम एज इसको कॉपी करके नीचे फिल कर देंगे टाउन विलेज में। इसके बाद आप पोस्ट ऑफिस क्या है उसको फिल करेंगे, पोस्ट ऑफिस को फिल कर देंगे। इसके बाद नीचे तहसील को फिल करेंगे, जो भी आपका तहसील है। तहसील फिल करने के बाद आप पिन कोड मेंशन करेंगे। पिन कोड फिल करने के बाद डिस्ट्रिक्ट आपका ऑटोमेटिकली आ जाएगा और स्टेट। इसके बाद नीचे देखेंगे आप upload self attested copy of address proof either in the name of applicant और any of the parents, spouse, adult child if already enrolled as elector at the same address. तो यहाँ पे आप टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट में सबसे पहले चूज कर लेंगे जो आपके पास डॉक्यूमेंट अवेलेबल है, यहाँ पे उसको अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ आपको फोटोग्राफ अपलोड करना होगा। Upload your photograph unsigned passport size colour photograph, इसका आप साइज ध्यान रखेंगे four point five semi into three point five semi. यहाँ पे फोटो अपलोड करेंगे, अपलोड फोटोग्राफ पर क्लिक करेंगे। यहाँ आप देखेंगे चूज फाइल, चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। चूज फाइल से आप अपनी फोटो को अपलोड कर देंगे। यहाँ आप देखेंगे अगर आपका फोटो एक्यूरेट है तो ठीक है, अदरवाइज यहाँ से आप फोटो को रोटेट भी कर सकते हैं। यहाँ से गेट प्रीव्यू पर क्लिक करके देख लेंगे फोटो को। अभी आपका फोटो सेंटर में नहीं है, इसको हम अगेन सेंटर में कर लेंगे फोटो को। प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे, फोटो आपका सेंटर में आ रहा है, सेव कर देंगे। सेव करने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, कैटेगरी ऑफ डिसेबिलिटी, अगर कोई है, लोकोमोटिव है, विजुअल है, डीफ एंड डम्ब है या अदर कोई है तो यहाँ पे टिक कर देंगे या अदर में फिल कर देंगे। अगर कोई डिसेबिलिटी नहीं है तो इस ऑप्शन को छोड़ देंगे क्योंकि ये ऑप्शनल है। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, आप देखेंगे the details of my family member already included in the electoral roll at current address with whom I currently reside are as under. अगर आपका कोई अप्लीकेंट का कोई फैमिली मेंबर है जो ऑलरेडी जिसके पास voter I D card है, उसका नाम यहाँ पे फिल कर देंगे। नाम के बाद आगे आप रिलेशनशिप विथ अप्लीकेंट यहाँ पे रिलेशनशिप चूज कर लेंगे। इसके बाद जिसका नाम आप यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं उसका voter I D card यहाँ पे फिल कर देंगे। Voter I D card fill करने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, डिक्लेरेशन में I am a citizen of India and place of my birth is, तो यहाँ पे आप इसको फिल कर देंगे जहाँ पे आप प्लेस हुआ है, आपका जन्म हुआ है। यहाँ से आप डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट चूज करने के बाद आप सेकंड डिक्लेरेशन देखेंगे, I am ordinarily resident at the address given at above since, कब से आप उस एड्रेस पे रह रहे हैं जहां से आप voter I D card के लिए अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पे आप फिल कर देंगे। फिल कर दिया मैंने। इसके बाद नीचे की तरफ देखेंगे आप थर्ड डिक्लेरेशन में क्या है, I am applying for inclusion in electoral roll for the first time and my name is not included in any assembly constituency parliamentary constituency. इसका मतलब है कि मैं फर्स्ट टाइम इस विधानसभा से या पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी से अप्लाई कर रहा हूँ। इसके बाद फोर्थ में देखेंगे, I don't possess any of the mention documents of age proof, therefore I have enclosed name of the document in support of age proof. इसके बाद ऐसे ही फाइव है। इसके बाद आप प्लेस यहाँ पे मेंशन कर देंगे जहां से आप अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद डेट आपकी ऑलरेडी फिलअप होगी आज की, जिस डेट में आप अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद कैप्चा फिल कर देंगे। कैप्चा फिल करने के बाद आप यहाँ से प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे। प्रीव्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। ऊपर की तरफ देखेंगे आप Election Commission of India form six, आपके सामने प्रीव्यू का पेज खुल जाएगा जिसमें आप अपनी डिटेल्स को वेरीफाई कर लेंगे, जैसे कि to the electoral registration officer Uttar Pradesh. इसके बाद नीचे की तरफ आप पर्सनल डिटेल्स को चेक कर लेंगे, अपना नेम, इसके बाद टाइप ऑफ रिलेशन में क्या नाम फिल किया है आपने, इसके बाद mobile number, email I D, relative की है किसकी है, आधार नंबर आप चेक कर लेंगे, जेंडर चेक कर लेंगे। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, डेट ऑफ बर्थ अपनी चेक कर लेंगे, document for proof of date of birth, date of birth को प्रूफ करने के लिए क्या डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है। इसके बाद प्रेजेंट एड्रेस आप चेक कर लेंगे यहाँ पे। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, डिस्ट्रिक्ट चेक कर लेंगे, स्टेट, सारी डिटेल्स अगर आपकी करेक्ट है तो आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर आपकी डिटेल्स में कोई मिस्टेक है तो आप बैक जाके अपनी डिटेल्स को करेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोबारा प्रीव्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसको चेक कर लेंगे, then submit पर क्लिक करेंगे। यहाँ डिटेल्स वेरीफाई कर ली है। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा जिसमें आप देखेंगे thank you for submitting form on N V S P, your reference number I D, you can track form application status here. यहाँ से आप अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर सकते हैं। इस रेफरेंस I D को आप नोट डाउन कर लेंगे जिससे आप फ्यूचर में अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेक कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे सभी घर बैठे अपने voter I D card को अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो की जानकारी सभी के काम आएगी। आज की वीडियो देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।